अरोब सीधा सिधा है अब उस आरोब में तो सीधे तूर पिंग में थोड़ी नियुकर में तिकता होथी तो से यसमि-यादब्सेफ आज कि जो लोग सुशासन की बाद करते हैं, अगर उनमें थोड़ी सी भी सर्म है, तो नैतिक्ता के आधार पर तेजस्वियादर का इस्तिपा उनको ले लेना चाहिए था, चाहिए उन्होंने महागतवंधन की एक जूरता पर हामला करते हुए कहा कि एक अभी होने वाला नहीं है लोग यहां लिटी चोखाने आयते, ना कि एक जूरता दिखाने आयते, यहां से निकल लेक बाद फिर सब अपने अपने काम में लग गया, और कभी भी एक जूरता जो है, ओ सफल नहीं होने वाला अब इस सवाल तो नितीज जी से पुछे ना नितीज जी इसके पहले जब आरजिनी से अलग हुए थे तो उन्होंने यही कहा था उससे में जो चार्ज लगा था तेजस्वी के उपर भरस्टा चार का तो नितीज जी ने आप सब लोगों से कहा था और आपके माध्यम से पाई नहीं दीते जस्वी ने तो गटबंदनी ने तोड़ लिया आज तो बिल्कुल उसी तरह की सेम परिस्तिती है अब इस परिस्तिती में नितीज जी में थोड़ी भी नयतिकता है तो अब उनको बताना पड़ेगा कि क्या करेंगे अब जबाब तो ही देंगे लेकिन न अब मुझको नहीं मालूम कि दोनों लोग मिले हैं दोनों के बीच क्या बातचीत हुई इसकी कोई बनक को जानकारी मुझको नहीं अब ही तो हमने कहा कि एक समय था जब नितीज जी इमानदारी से चाहते तो पीम मेटेरियल थे लेकिन उस अबसर को नितीज जी ने स्वें समाप्त कर दिया है अपने पैर पे उन्होंने खुद ही कुलारी मार ली रास्टिये जनता दल के साथ जाकर जब उनकी पाटी का ही अस्तित्यों समाप्त हो गया तब आज की परिस्तिती में जब अपना ही घर खतम हो गया उनका तो कहां देश के लोग उनको स्मिकार करने वाले है जहां तक विपक्ष की एक्ता का सवाल है तो विपक्ष की एक्ता नहीं होने वाली है जो आप लोग भी देखी रहे हैं 15 पा का अलग-अलग सूर आने लगा तो इस पर सिद्व में कुछ नहीं होने वागा कि महराश्च का असर तो निस्चित रूप से होगा लेकिन उस रूप में नहीं होगा यहां जो सत्ताधारी दल है खासकर कि जंता देल उनाइटेड धीरे-धीरे समाप्त होते जाएगा डहते ज है इसना एंगा उसमे तो अब आरोप सिधा सिधा है अब उस आरोप में तो सीधे तोर cohort को नेतिक्ता होती तो सेघ्टेश थियायदाब से आज सतिफा मांग लेना चाहिए था उनको इस्तिफा मांग लेना चाहिए था लेकिन अब क्या नितिश्ची करेंगे जब आप उनको देना पर मिसाइल सिस्वम खतम कर दिया गया अयोग भीयार का ब्यार्थे का अयोग बता नहीं तो पूरे तोर पे स्टेंड गलत है राज्जी की सरकार का ऐसे विशयों अपर स कर दिया की देश भर के लोग आएं जिसे विहार के बच्चों का अहीत होना ही है इसके अहित को कैसे रोका जा सके और साथ ही साथ सम्मिधान के प्रापधानों का भी कैसे पालन हो यहां रास्ता तो शरकार को निकालना चाहिए और मुझको लगता आ करी इमांदारी से चाहे तो रास्ता निकल सकता तो जैसा कि आपने सुना कि क्या कुछ कह रहा है थे मुझभपरपुर पहुंचे ओपिंदर कुछ वहा उहीं उन्होंने नितिज सरकार पर हमला कहते हुए कहा क्यों सुसासन की बात करते हैं और अब जो है नैतिकता के आधार पर तेजस्वी आधार से इस्तिपा लेने से क्यों ही चक रहा है साथ ही उन्होंने कहा कि वह पहले प्यम मटेरियल थे लेकिन जीस तरह से उन्होंने आर्जेडी के साथ गटमंधन करके सरकार बना ली उससे अब उनकी मैटिकता खतम हो गई है विजबपर पूर्चन इस फ